दोस्तो आपने मेरी वीडियो How To Convert Number Into Word ज़रू देख्योगी उस वीडियो में मैंने एक UDF फाइल से number को word में convert किया था लेकिन दोस्तो उस वीडियो पर maximum लोगों ने comment किया था कि वो UDF फाइल only उस same Excel sheet में काम करता है जिसमें वो सेव किया है, वो बाकिकी New Excel sheet में काम नहीं करता है, तो आज के इस वीडियो में मैं आप सब लोगों को बताऊँगा कि कैसे आपको UDF को सेव करना चाहिए, जिससे वो सारी Excel फाइल में काम करें, तो उसके लिए प्लीज ये वीडियो लाज सक जोड़ देखे रही है नमस्कार दोस्तों मैं आपके एक्सल और कम्प्यूटर का ट्यूटर गोवें and you all are watching कॉम्प्यूटर दोस्तों सबसे पहले हम उपन करते हैं न्यू एक्सल सीट और यहाँ पर आपको वो UDF एंटर करना है जो आप सारी एक्सल फाइल में यूज करना चाहते हैं तो दिखें मैंने नोटपैड में वो UDF एक्स्रेडी किया है जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा तो यहाँ पर अब हम एक्सल फाइल ओपन करने के बाद दबाते हैं आल्ट F11 और जाते हैं इंसर्ट में और यहाँ से चुनते हैं मोड्यूल इसके बाद नोटपैड वाली फाइल को Ctrl A, Ctrl C यहीं कोपी इसके बाद यहाँ पर आकर पेस अब हमें जाना है फाइल और सेव तो सेव करते हमें कुछ सावधानी बरत नहीं है यहाँ पर इसका नाम देना है जैसे मैं इसका नाम देता हूँ जो हमें याद रहे तो नाम में रखूंगा इसका नम तू वर्ड और इस फाइल के सेव एस टाइप में आपको जाना है और यहाँ से देखे लास्ट से आप जाएए तो आपको एक option मिलेगा एकसल एड इन यह option चुन लीजिए एकसल एड इन और यह option चुनने के बाद आपको इस फाइल को एक लोकेशन दे दिनी है जैसे मैं भी desktop की location दे देता हूँ लेकिन आप desktop की मत दीजेगा इसको वो location दीजेगा जहां पर यह फाइल सेव रह देता हूँ और save करने के बाद desktop पे जाता हूँ तो देखे वो file यहां पर आ गई है तो अब जो file मैंने यह open की है इन सब को में close कर देता हूँ अब मैं new excel seat open करता हूँ दुबारा और जाता हूँ file ms office वाले option में यहां पर option और उसके बाद देखे second last option है add in इस पर जाना है औ और go पर click कर देना है उसके बाद आपको यह वाला option मिलेगा अगर आपका excel smart हुआ तो वो automatic उस file को यहां पर दिखा देगा और अगर नहीं दिखाता है तो आपको जाना है third option browse में और desktop पर से वो file देखे यह रही वो file num2word जो मैंने save की थी desktop पर और यहां से वो file pick कर लेनी है अब pick करने के बाद देखे वो file यहां पर आ जाएगी और उस पर automatic से check हो जाएगा अगर check नहीं होता है तो आपको उसके box में check कर देना है और tick करने के बाद यहां से करना है OK बस यह file save हो गई है यानि कि वो add in हो गया है हमने उसको add किया है excel की सारी files के लिए तो अब अगर म range between से number ले लेता हूं bottom में डाल देता हूं 20 और top में डाल देता हूं कोई भी value ठीक है इसको नीचे किया और यहां पर हमें formula लगाता हूं is equal to num देखे num to word का formula मेरे को मिल रहा है इस तरह से आप कोई भी UDF का formula यूज़ कर सकते हैं किसी भी excel sheet में मैंने यहां पर alt F11 करके कोई UDF नहीं दिया है हम इसको close कर देता हूं और दुबारा से देखे excel sheet open करता हूं और यहां पर वापिस से num to word लिखता हूं तो वह formula मेरे को मिले तो अब यह formula में हर एक excel sheet के लिए fix कर चुका हूं तो इसी तरह आप यही नहीं कोई भी formula fix कर सकते हैं किसी भी worksheet के लिए तो I hope friends यह वीडियो देखने के बाद आपको कोई परेसानी या दिक्कत नहीं होगी तो अगर यह वीडियो helpful रहता है तो please इस वीडियो को like करे, comment करे और share करे और अगर आप first time visit कर रहे है हमारे चैनल को तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए नीचे चैनल के logo वाले circle पर click करके चैनल क सब्सक्राइब कर लीजिए और हमसे जूड़े रहे है तो नेक्ष वीडियो में फिल्म लूगा एक और नए और इंट्रेस्टिंग से टोपिक के साथ तब तक वीडियो देखते रहे है और सिखते रहे है लीज अपना ध्यान रखेगा दोस्तों गुडबाई